आज हम जो इस वीडियो में बात करेंगे वो बात करेंगे financial gains, financial stability, then financial satisfaction. तो ये जो मनी का गेम है, हम इन चीज़ों में कैसे अपनी प्रॉस्पेरिटी बढ़ाएं, अबंडेंस बढ़ाएं, कैसे हम मनी के साथ अपना रिलेशनशिप अच्छा करें, because money is energy. तो उसको डिफरेंट तरीके से हम आज यूज़ करेंगे, VastuTips, कुछ एस्ट्रो टिप्स, ताकि आप उसको इंजॉय भी कर पाओ। सो, सबसे पहले बा, बात करते हैं Vastu के अकॉर्डिंग। जो Vastu के अकॉर्डिंग हमारी डायरेक्शन है फाइनेंशियल गेन्स की, स्टेबिलिटी की, वो सबसे ज़्यादा जिसको हम इंपॉर्टेंस देते हैं वो है साउथ वेस्ट डायरेक्शन। अदरवाइज अगर वहाँ स्टेबिलिटी नहीं है तो मनी आएगा भी पानी की तरह और जाएगा भी पानी की तरह। आपने सुना होगा बहुत लोग बोलते हैं फाइनेंशियल तो फ्लो बहुत अच्छा है पर स्टेबिलिटी नहीं है। तो अपने एक्सपेंडिचर हाउस और जो हमारा सेविंग हाउस है, जब वो डिस्टर्ब होता है, वो मैच नहीं करता, तब इस तरह के ट्रबल्स आपको दिखती हैं। सबसे पहले साउथ वेस्ट डायरेक्शन को ठीक करें, साउथ वेस्ट डायरेक्शन में सेफ लगाएं, वहां पे जो भी आप अर्न करते हैं उसका कुछ अमाउंट वहां जरूर रखें। जो मनी क्या है, एनर्जी है, उसको फील करें। आजकल कल आजकल क्या होता है, बैंक्स में ही आए और बैंक से ही आपके सारे खर्चों में चले गए। सो जैसे आपकी इनकम आई, आपकी सैलरी आई, वहीं से आपने ईएमआई दे दी, सारे खर्चे कर लिए। सो जैसे ही आपके बैंक अकाउंट में आता है उसमें से विथड्रॉ करिए अमाउंट को और आप उसको सेफ में रख दो। चाहे आप उसको एंटरटेनमेंट फंड बना के रख दो, पर कभी भी उसको इमरजेंसी फंड के नाम से मत सेव करो। Then तो आप यूनिवर्स में वही वाइब्रेशन दे रहे हो ना कि इमरजेंसी फंड है तो वो उसी तरह से यूज होगा। सो, उससे अच्छा आप एक एनवेलप लो, उस पर एंटरटेनमेंट फंड रखो और आप लिखो और उसमें आप सेव करते रहो और उसमें से ही कुछ अमाउंट खर्चो सबसे पहले। तो ये फाइनेंशियली आपके डायरेक्शन को ठीक कर देगा। अब क्या है, मनी फ्लो जो भी आता है वो सब हम जनरली देखते हैं नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन से। तो नॉर्थ ईस्ट क्या है, अपॉर्चुनिटीज है। नॉर्थ ईस्ट ईस्ट से ही वो एनर्जीज आती हैं, उसमें बहुत सारा रोल नॉर्थ डायरेक्शन का भी रहता है। तो सबसे पहले नॉर्थ ईस्ट को कैसे करेंगे ठीक, कि नॉर्थ ईस्ट में अगर आपके घर की विंडो है, आपके घर में कोई उस तरफ की बालकनी है, वो डोर है, तो आप जितना उसको आप ओपन रख सकते हैं वो रखें।
Specially in the presence of sunlight या अर्ली मॉर्निंग भी रख सकते हैं। अगर आपको लगता है वहाँ मॉस्किटोज आ जाएंगे, डिफरेंट डिफरेंट तरीके के बग्स एंटर करेंगे, तो आप उसको अच्छे से मैश लगा सकते हो, नेट लगा सकते हो ताकि वो सब ना आए। बट अगर आप नेट भी लगाते हो तो at least flow of energy पूरा रहता है, क्योंकि ये बैकबोन ऑफ the house होती है जो नॉर्थ ईस्ट से स्टार्ट होती है साउथ वेस्ट तक जाती है। सो, सारी अपॉर्चुनिटी और फ्लो नॉर्थ ईस्ट से है, साउथ वेस्ट में स्टेबिलिटी है या खर्च होता है। बहुत सारे लोगों के वहाँ वॉशरूम्स होते हैं तो जनरली हम बोलते हैं कि वहां से सारा निकल गया, एक्सपेंडिचर हाउस वहां पे है, तो उसको बेटर करने के लिए वहां मनी के लिए आप एक सेफ बनाएं, एक कुछ भी आप छोटा सा पिगी बैंक रख सकते हो। तो इस तरह से वो इन दो डायरेक्शन को ठीक करें। फिर आता है कि ग्रोथ कैसे हो, करियर की ग्रोथ होगी, चाहे आप बिजनेस करें जॉब करें, वो नॉर्थ से देखेंगे। नॉर्थ को ठीक करने के लिए वहां पे आप नॉर्थ साइड में अगर हो सके लिविंग प्लांट्स रखें, जैसे एरिका पाम है या मनी प्लांट आप रख सकते हो, एलम रख सकते हो, इनसे नॉर्थ की डायरेक्शन चार्ज होती है। इवन कुबेर का यंत्रा लगा सकते हो। तो इस तरह से मनी फ्लो भी रहेगा, मनी स्टेबिलिटी भी रहेगी, और जैसे ही आप नॉर्थ को रखो, नॉर्थ को बेटर करोगे तो उस तरीके तरह से आपकी आप उस मनी को इंजॉय भी करोगे। सो, अगर हम इन तीन डायरेक्शंस का भी एज पर Vastu रेमेडी करते हैं तो मनी को आप इंजॉय भी करोगे, मनी को सेव भी करोगे और मनी को आप स्टेबिलिटी जोन में भी रखोगे। सो, ये तो था Vastu के अकॉर्डिंग। अब एस्ट्रोलॉजी के अकॉर्डिंग आप क्या टिप्स हैं जो आप यूज कर सकते हो जिससे आपकी मनी फ्लो बढ़ेगा। सो, आपकी जो साउथ वेस्ट डायरेक्शन में जो हमने सेफ रखी है, अगर आप उसमें येलो कलर का कपड़ा बिछाते हो, एक छोटा सा क्लोथ यूज करो, उसमें इवन आप अपने सारा गोल्ड कॉपर सिल्वर का कोई ना कोई एक एक क्वाइन या एक एक ऑर्नामेंट रख सकते हो। उसके साथ साथ आप गोमती चक्रा रख सकते हो, शंख रख सकते हो। इससे आपका वो एक एस्ट्रो टिप है, आप उसको रखो, उससे मनी स्टेबिलिटी बहुत होती है और ग्रो भी करता है मनी वहां पे। So gold, copper and silver तीनों की एक एक चीज वहां जरूर रखें। सो, ये आपके लिए रहा एस्ट्रो टिप। आप इसको लाइक करें, शेयर करें और आगे इन अवेयरनेस को बढ़ाएं और आप अपनी लाइफ में चेंजेस को महसूस करेंगे। इन एस्ट्रो VastuTips को आप अप्लाई करो, अपनी सारी डायरेक्शन पे वर्क करो, मनी की स्टेबिलिटी को एंजॉय करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।